हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका GS IQ EDUCATION के इस यूट्यूब चैनल पे। ये बहुत ही खूबसूरत एक बुक है महेश कुमार बर्णवाल की, कॉस्मस पब्लिकेशन की एक सीरीज, पंद्रहवीं सीरीज की, जिसमें N C E R T six class से लेकर के ट्वेल्थ क्लास तक के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो उनका पूरा संकलन किया गया है। तो इसी बुक को हम लोग देखेंगे। तो इसमें हम लोगों ने एक सब्जेक्ट लिया है इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी का, ठीक है। तो इसको मैं आप लोगों को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, आप लोग इसको ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए और ये याद हो जाएगा आपको। और हाँ, अगर ये आप लोगों को एपिसोड अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए और लाइक कमेंट भी कर दीजिए, ताकि मैं और भी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता रहूँ। चलिए शुरू करते हैं पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी। तो पहला है कि पारिस्थितिकी किनके मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है, तो जीव और वातावरण के। पर्यावरण के तीन प्रमुख घटक कौन से हैं? पर्यावरण के तीन प्रमुख घटक कौन-कौन से हैं? तो जैविक संघटक, अजैविक या भौतिक संघटक तथा ऊर्जा संघटक। सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो अर्नी नेस ने किया था। घास स्थल, वन तथा मरुस्थल किस पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हैं? तो स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के। एक पद जो केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उसकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है, तो पारिस्थितिक कर्मता। दस प्रतिशत नियम का किस वैज्ञानिक ने दिया था? तो रेमंड, रेमंड लिंडेमैन ने दिया था। दस प्रतिशत नियम किससे संबंधित है? तो ऊर्जा के खाद्य के रूप में एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर तक पहुंचने से संबंधित है। धारणीय या अस्थायी विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अवधारणा सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत की थी? तो ब्रंटलैंड कमीशन ने वर्ष उन्नीस सौ सतासी में। नेक्स्ट है कि सर्वाधिक अस्थायी पारिस्थितिक तंत्र कौन सा है? तो महासागर है। पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में किस प्रकार के जीव अपघटक यानी कि डीकम्पोजर कहलाते हैं? तो कवक जीवाणु। स्थलीय पारिस्थितिकीय तंत्र में जीव भार का पिरामिड कैसा होता है? तो सीधा होता है। जीव भार का पिरामिड यानी कि बायोमास पिरामिड किस पारिस्थितिकी तंत्र में उल्टा मतलब विपरीत दिशा में बनता है? तो जलीय पारितंत्र में। पारिस्थितिक तंत्र में तत्वों के चक्रण को क्या कहते हैं? तो जैव भू रासायनिक चक्र कहते हैं, जिसको बायो जियोकेमिकल साइकिल बोला जाता है। समुद्री वातावरण में कौन से जीव मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं? तो फाइटोप्लैंक्टन्स। पारितंत्र का गतिक हृदय किसे कहा जाता है? तो ऊर्जा प्रवाह व खनिज चक्र। किसी क्षेत्र के सभी जीवधारी तथा वातावरण में उपस्थित अजैव घटक संगठन, अजैव घटक संयुक्त रूप से किसका निर्माण करते हैं? तो पारितंत्र का निर्माण करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र की ऊर्जा का प्रमुख स्रोत किसे माना जाता है? तो सौर्यिक विकिरण यानी सोलर रेडिएशन से माना जाता है। ये भारत में जो रामसर आर्द्र भूमियाँ जो है, ठीक है, वो टोटल सैंतीस है, ठीक है। तो इसी का ये मतलब बनाया गया है, एक टेबल बनाया गया है, तो इसी को देखते हैं। जैसे राज्य जम्मू कश्मीर में जो आर्द्र भूमियाँ है, जिसे वेटलैंड्स जिसको बोला जाता है, तो जम्मू कश्मीर में कौन कौन से हैं? तो वुलर झील है, होकेरा आर्द्र भूमि है, सुरिनसर मानसे मानेसर। लद्दाख में कौन कौन सा है? तो सोमोरीरी झील है। हिमाचल प्रदेश में चंद्रताल है, पोंग डैम झील है, रेणुका सबसे छोटी आर्द्रभूमि है। पंजाब में है हरिके बैराज है, कृत्रिम आर्द्रभूमि, कृत्रिम आर्द्रभूमि के नाम से मतलब है वो, और कांजली झील है, रोपड़ झील है, ब्यास कंजर्वेशन रिजर्व है, केशोपुर मियानी है, और सामुदायिक रिजर्व, नांगल वन्य जीव अभयारण्य है। केरल में है अष्टमुदी, सस्टमकोट्टा, वेम्बनाड। राजस्थान में है सांभर झील, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जिसको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में इसको शामिल किया गया है। उड़ीसा में है चिल्का झील, भितरकनिका, मैंग्रोव, और आंध्र प्रदेश में है कोलेरू झील, असम में है दीपोर बील। तमिलनाडु में है पॉइंट कैलिमर वन्य जीव अभयारण्य, त्रिपुरा में है रुद्रसागर झील, मणिपुर में है लोकटक झील जिसको मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में शामिल किया गया है। उत्तर प्रदेश में ऊपरी गंगा नदी तंत्र जो ब्रजघाट से नौरौरा तक है। नवाबगंज पक्षी अभयारण्य, समन पक्षी अभयारण्य, समसपुर पक्षी अभयारण्य, पार्वती अर्गा पक्षी अभयारण्य, सांडी पक्षी अभयारण्य, सरसई नवार झील। पश्चिम बंगाल में है पूर्वी कोलकाता आर्द्रभूमि, सुंदरबन सबसे बड़ा है, सुंदरबन जो है सबसे बड़ा है पश्चिम बंगाल में है। मध्य प्रदेश में है भोज आर्द्रभूमि, गुजरात में है नल सरोवर पक्षी अभयारण्य, महाराष्ट्र में है नंदुर मधमेश्वर। पारिस्थितिकी तंत्र जो इकोसिस्टम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग एजी टॉन्सले ने किया था। बायोम एवं जैवमंडल, पृथ्वी पर पेड़ पौधे तथा जीव जंतुओं सहित सभी प्रमुख पारिस्थितिक तंत्र क्या कहलाते हैं? तो बायोम कहलाते हैं। पृथ्वी पर सबसे बड़ा बायोम कौन सा है? तो जलीय बायोम है। सबसे कम जैव विविधता तथा जैव भार वाला बायोम कौन सा है? तो टुंड्रा बायोम है। जैव मंडल के अंतर्गत किस संगठकों को सम्मिलित किया जाता है? तो जैविक एवं अजैविक संगठक घटक को सम्मिलित किया जाता है। कौन सा तंत्र किसी समुदाय के सभी जीवों में संबंध स्थापित करता है? तो खाद्य जल, फूड वेब। सभी उपभोक्ताओं में कौन सा गुण, सभी उपभोक्ताओं में कौन सा गुण पाया जाता है? तो परपोषी। वे जातियां जो किसी समुदाय में प्रचुरता तथा जैव भार की अल्पता के बाद भी सामुदायिक अभिलक्षणों पर अपना प्रभाव दर्शाती है, की स्टोन प्रजातियां कहलाती है। एबोनी तथा महोगनी वृक्ष किन वनों से संबंधित है? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वनों से।
साल, सागौन तथा शीशम किस बायोम के वृक्ष हैं? तो मानसूनी वन बायोम। किस बायोम की भूमि अम्लीय तथा अल्प खनिज वाली होती है? तो शंकुधारी वन। विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर पारिस्थितिक उत्पादन पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो सबसे पहले पहले बढ़ता है फिर घटता है। किस बायोम में सबसे कम तापांतर पाया जाता है? तो अयनवर्ती सदाबहारी वन बायोम में। किस बायोम में प्राथमिक उत्पादकता सर्वाधिक होती जाती है? तो विषुवतीय वन बायोम में। विश्व का सर्वाधिक विक्षुब्ध पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा माना जाता है? तो मानसूनी बायोम। यूकेलिप्टस वृक्ष को पारिस्थितिकी शत्रु यानी इको इनेमी कहा जाता है। यह ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में बहुतायत में पाया जाता है। सागर जल के नीतल यानी तलहटी में रहने वाले जीवों को कौन सी संज्ञा दी जाती है? तो बैंथस। रेंडियर किस बायोम का जंतु है? तो टुंड्रा बायोम। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में वन सर्वेक्षण विभाग फॉरेस्ट सर्वे डिपार्टमेंट द्वारा कब से वन रिपोर्ट का प्रकाशन किया जा रहा है? तो वर्ष उन्नीस सौ सतासी से। देहरादून स्थित भारतीय वन सर्वेक्षण संस्थान फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा प्रति दो वर्षों के अंतराल पर भारत वन स्थिति report India state of forest report प्रकाशित की जाती है। लानोस तथा कैंपोस घास किस बायोम में पाई जाती है? तो उष्णकटिबंधीय घास बायोम में पाई जाती है। कौन सी प्रजाति एक बड़े निवास स्थान पर रहती है तथा सामान्यतः प्रवासी होती है? तो अम्ब्रेला प्रजाति। प्राकृतिक वनस्पति का सर्वाधिक विकसित क्षेत्र कौन सा है? तो पतझड़ वन है। अनुकूलतम बायोम यानी ऑप्टिमम बायोम की दशाएं किस बायोम में पाई जाती है? अयनवर्ती सदाबहारी वर्षा वन बायोम में। हाथी घास किस बायोम की एक प्रमुख घास है? तो सवाना बायोम। किसी भी बायोम में प्राणियों का जीवन उनकी क्रियाशीलता की तीव्रता तथा उनकी संख्या किस पर निर्भर करती है? संरचना, सकल बायोमास एवं जातियों के संगठक संगठन पर। विश्व के किस बायोम को प्रमुख अन्न भंडार तथा दुग्ध व्यवसाय का केंद्र कहा जाता है? तो शीतोष्ण घास बायोम को। की स्टोन प्रजातियों का संरक्षण करना आवश्यक है। पारितंत्र की अन्य प्रजातियों की स्टोन की की स्टोन प्रजातियों के प्रति अत्यंत संवेदनशील होती है। की स्टोन प्रजातियों के विलुप्त होने पर अनेक अन्य प्रजातियां भी विलुप्त हो जाती है। पौधों की जाति उनकी संरचना एवं वृद्धि किस पर निर्भर करती है? तो पर्यावरण के भौतिक एवं जैविक कार्य कारकों व के अंतर संबंध पर। पर्णपाती वन जिसको डिसिडियस फॉरेस्ट बोला जाता है किस प्रकार के बायोम में पाए जाते हैं? तो मानसून वन बायोम में। दो भिन्न पारिस्थितिक तंत्रों के मध्य स्थित संक्रमण मंडल यानी ट्रांजिशन जोन क्या कहलाता है? तो इकोक्लाइन कहलाता है। सर्वप्रथम पारिस्थितिक स्तूप की संकल्पना किसने प्रस्तुत की? तो चार्ल्स एल्टन ने की थी। भारत में किस क्षेत्र में पारिस्थितिक उष्ण स्थल पर यानी इकोलॉजिकल हॉटस्पॉट की संज्ञा दी जाती है? तो पश्चिमी घाट।
उष्णकटिबंधीय सदाबहार बायोम को पृथ्वी के फेफड़े यानी लंग्स ऑफ अर्थ के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे जैव विविधता है, इसको भी देख लेते हैं। जैव विविधता का अर्थ क्या है? एक निर्धारित क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के पादप एवं जंतुओं की उपस्थिति जो कहलाती है वो जैव विविधता यानी कि बायोडाइवर्सिटी कहलाती है। सर्वप्रथम जैव विविधता शब्द का प्रयोग किसने किया था? तो वाल्टर जी रोसेन ने किया था। किस भौगोलिक क्षेत्र को जैव विविधता का भंडार कहा जाता है? तो उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को। वन्य जीव अभयारण्य, जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, राष्ट्रीय उद्यान आदि की स्थापना जैव विविधता को संरक्षित करने के लिए की जाती है। संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 2010, 2011 से लेकर के 2020 को किस रूप में घोषित किया गया है? तो जैव विविधता दशक के रूप में घोषित किया गया है। हॉट स्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो नॉर्मन मायर्स ने 1988 में किया था। ऐसे क्षेत्र जो पारिस्थितिकीय दृष्टि से अत्यधिक उत्पादक होते हैं तथा जहां स्थानिक जातियों यानी कि इंडेमिक स्पीशीज की उपलब्धता तथा जैव विविधता अधिक पाई जाती है, जैव विविधता हॉट स्पॉट कहलाते हैं। वर्तमान में वर्तमान में विश्व में इसकी संख्या 36 है। भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण कहाँ स्थापित किया गया है? तो चेन्नई, जो तमिलनाडु, वर्ष 2003 में। भारत में लेहवेरी के नाम से कौन सी पर्णपाती झाड़ी प्रसिद्ध है? तो सीबक थॉर्न। भारत में अति सघन वनों हाईली डेंस फॉरेस्ट का सर्वाधिक क्षेत्र किस राज्य में पाया जाता है? तो अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है। एम स्ट्रिप्स शब्द किससे संबंधित है? तो बाघ अभयारण्यों के रख रखाव से संबंधित है। भारत ने जैव सुरक्षा उपसंधि प्रोटोकॉल पर कब हस्ताक्षर किए थे? तो 23 जनवरी 2001 को किए थे। प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा नामक पादप पर्यावरण को किस प्रकार हानि पहुंचाता है? यह क्षेत्र जिस क्षेत्र में उगता है वहां की जैव विविधता को कम करने लगता है। भारत में सिंह पूंछी वानर मकौक के प्राकृतिक आवास से कहाँ पाए जाते हैं? तो तमिलनाडु, केरल एवं कर्नाटक में पाए जाते हैं। भारत सरकार द्वारा जैव विविधता अधिनियम कब पारित किया गया? तो वर्ष 2002 में पारित किया गया। नेक्स्ट देखते हैं, किसी पक्षी के विलुप्त हो जाने के कारण मॉरिशस में सिड्रॉक्सी ग्रांडिफ्लोरम नामक पादप प्रजाति भी विलुप्त हो गई। तो डोडो पक्षी यह उपयुक्त पौधों के फल को खा करके उसके बीजों के अंकुरण में सहायक था। भारत का प्रथम समुद्री राष्ट्रीय उद्यान यानी कि मरीन नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो कच्छ की खाड़ी में। भारत में चार जैव विविधता हॉट स्पॉट क्षेत्रों का चयन किया गया है। एक में है पश्चिमी घाट व श्रीलंका, दो में है इंडो बर्मा क्षेत्र, तीन में है पूर्वी हिमालय और चार में है सुंडालैंड निकोबार द्वीप समूह। फ्लाइंग फॉक्स अर्थात उड्डयन वलगुल जिसे ग्रेट इंडियन फ्रूट बैट भी कहा जाता है, यह क्या है? तो चमगादड़ों की एक प्रजाति है। रेड डाटा अथवा रेड लिस्ट संगठनों से संबंधित है तो कौन है? तो आईयूसीएन, आईयूसीएन है। कौन सी औषधि यानी मेडिसिन गिद्धों की संख्या कमी के लिए उत्तरदायी है? तो डाइक्लोरोफेनेक सोडियम, डाइक्लोफेनेक सोडियम। भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो बल्लभगढ़ हरियाणा में स्थित है। वृक्षों पर रहने वाले किस स्तनधारी का जूलॉजिकल नाम एलुरस फलगेंस है? तो रेड पांडा का। भारत में रेड पा-, रेड पांडा के प्राकृतिक आवास कहाँ पाए जाते हैं? तो उत्तर पूर्वी भारत के उप हिमालयी क्षेत्रों में। दाचीगम राष्ट्रीय उद्यान किस जंतु के संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है? तो हंगुल मृग, हंगुल मृग के लिए। भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो नामदफा अरुणाचल प्रदेश। किस समूह के, अ, किस समूह के जीव अमोनिया को नाइट्राइट में परिवर्तित करते हैं? तो नाइट्रो, नाइट्रोसोमोनास। धान का पौधा नाइट्रोजन को किस रूप में ग्रहण करता है? तो अमोनियम के रूप में। जीवमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में रासायनिक तत्वों का प्रवेश किस माध्यम से होता है? पौधों की जड़ों के द्वारा। भारत में पूर्वोत्तर के राज्यों को जैव विविधता का द्वार कहा जाता है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में स्थित साउथ बटन द्वीप भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत को किस जैव भौगोलिक क्षेत्रों में विभाजित किया गया है? तो 10। जब कोई समुदाय अस्थायी, परिपक्व, जटिल तथा दीर्घकालिक होता है तो उसे किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो चरम समुदाय, क्लाइमेक्स कम्युनिटी में। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? तो मन्नार की खाड़ी। किस वृक्ष को कल्प वृक्ष की उपमा प्रदान की गई है? तो नारियल को। भारत में कौन सा राष्ट्रीय उद्यान पक्षियों के स्वर्ग के नाम से प्रसिद्ध है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान भरतपुर राजस्थान में है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान से होकर कौन सी नदियां प्रभावित होती है? तो बाणगंगा तथा गंभीरी। वनस्पति संरक्षण हेतु स्वस्थानीय संरक्षण पद्धति इन सिचुएशन कंजर्वेशन के अंतर्गत कौन सा स्थल सम्मिलित नहीं है? तो वानस्पतिक उद्यान यानी कि बोटेनिकल गार्डन। कृत्रिम ग्रीन हाउस द्वारा वनस्पतियों के संरक्षण किस विधि के अंतर्गत आती है? तो बाह्य स्थानीय संरक्षण पद्धति एक्स सिचु कंजर्वेशन। वर्तमान भारत में कुल कितने जैवमंडल रिजर्व हैं? तो 18। जैवमंडल रिजर्व को हम लोग एक बार देख लेते हैं यहाँ पे। भारत के वन्य जीव अभयारण्य है, राष्ट्रीय उद्यान और टाइगर रिजर्व है यहाँ पे। तो राज्य है जम्मू कश्मीर, तो जम्मू कश्मीर में दाचीगाम है, सलीम अली पक्षी विहार के नाम से भी फेमस है, किश्तवाड़ है। वन्य जीव अभयारण्य में देखेंगे तो शीत मरुस्थल है, होकेरसर है, सुरिनसर मानसर है। टाइगर रिजर्व कोई नहीं है। लद्दाख में हेमिसाई है और वन्य जीव अभयारण्य में है चांगथांग। हरियाणा में कालेसर है, सुल्तानपुर है, वन्य जीव अभयारण्य है कालेसर और नाहर है।
हिमालय, हिमाचल हिमाचल प्रदेश में है ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, इंदर किला है, खीरगंगा है, पिनघाटी है, सिम्बालबारा है, चंद्रताल वन्य जीव अभयारण्य है, पोंग डैम है, पोंग डैम झील है, रेणुका है। उत्तराखंड में है जिम कार्बेट प्रथम राष्ट्रीय उद्यान वर्ष 1936 में इसको दिया गया था। गंगोत्री है, गोविंद पशु विहार है, नंदा देवी है, राजाजी है, फूलों की घाटी है, फ्लावर वैली। और वन्य जीव अभयारण्य में देखते हैं तो केदारनाथ है और टाइगर रिजर्व में जिम कार्बेट है, राजाजी टाइगर रिजर्व है। राजस्थान में देखते हैं तो केवलादेव है, रणथंभौर है, सरिस्का है, मरुस्थलीय मरुस्थलीय है, मुकुंदरा हिल्स दर्रा है, ये राष्ट्रीय उद्यान है। और वन्य जीव अभयारण्य में देखेंगे हम तो माउंट आबू है, उसके बाद से सरिस्का है, जवाहर सागर है, राष्ट्रीय चंबल है और वन विहार है। टाइगर रिजर्व में देखेंगे हम राजस्थान में तो रणथंभौर है, सरिस्का है, मुकुंदरा हिल्स है। गुजरात में अगर हम राष्ट्रीय उद्यान देखेंगे तो गिर वन है, मैरीन यानी कच्छ कच्छ की खाड़ी है, ब्लैक बक है, वसंदा है। वन्य जीव अभयारण्य में देखेंगे हम तो गिर है, समुद्री कच्छ की खाड़ी को जिसको बोला जाता है, नल सरोवर है, नारायण सरोवर है, पूर्णा है, जंगली गधा है और टाइगर रिजर्व कोई नहीं है। महाराष्ट्र में देखेंगे तो संजय गांधी है जो बोरीवली है, पेंच है जवाहरलाल नेहरू के नाम से फेमस है, तदोबा है, गुगामल है, नौगांव है, चंदोली है। और अगर हम वन्य जीव अभयारण्य की बात करें गुजरात में, सॉरी महाराष्ट्र में, तो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है, फणसड है, बोर है, कलसुबाई हरिश्चंद्र घाट है, मेलघाट है, नागजीरा है, करनाला पक्षी, पेनगंगा, उमरेद पौनी, करहांदला है। मेलघाट है, टाइगर रिजर्व में है महाराष्ट्र में मेलघाट है, तडोबा है, तदोबा अंधेरी है, पेंच, सह्याद्री, नौगांव, नग नगजीरा, बोर। गोवा में देखेंगे हम, गोवा में राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं तो महावीर मोल्लेम है और महावीर जो है वो वन्य जीव अभयारण्य है और टाइगर रिजर्व कोई नहीं है। कर्नाटक में हम देखते हैं तो राजीव गांधी राजीव गांधी नागरहोल है, कुद्रेमुख है, बन्नेरघट्टा है, अंसी है, बांदीपुर है, ये सब राष्ट्रीय उद्यान है। और वन्य जीव अभयारण्य की बात करें हम कर्नाटक में तो डांडेली है, घाट प्रभा है, चिंचोली है, ताल कावेरी है। और टाइगर रिजर्व की बात करें तो बांदीपुर है, भद्रा है, डांडेली है, अंसी है, नागरहोल है, बिलगिरी है, रंगनाथ मंदिर। केरल में अगर हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो अन्नामुडी है, इराविकुलम है, मथिकेटन सोला है, परावी पराम्बिकुलम सोला है, पेरियार है, साइलेंट वैली है। अगर वन्य जीव अभयारण्य की बात करें तो थडेक्कड़ पक्षी अभयारण्य है, इडुक्की है, नेयार पारम्बिकुलम है, मालाबार है, पेरियार वायनाड है, पेरियार पारम्बिकुलम है।
ये पेरियार और पारम्बिकुलम जो टाइगर रिजर्व है केरल में। केवलादेव साइबेरियन क्रेन नामक प्रवासी पक्षी का आश्रय स्थल व मॉन्टेक्स रिकॉर्ड में शामिल प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। तो चलिए आज, आज के वीडियो में इतना ही, फिर हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट एपिसोड में। और नेक्स्ट एपिसोड होगा यही पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी का नेक्स्ट वीडियो होगा, जिसमें नेक्स्ट टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। और अगर आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी राय बताइए और इसको अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए, thanks a lot.